हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब आज हम प्लाजो की कटिंग का अगला वीडियो लेकर आए हैं यहाँ पे जो पैंट प्लाजो की कटिंग है उसका जो नाप है वो 36 इंच हिप का है यहाँ पे दो पहले वीडियो आ चुके हैं यह थर्ड वीडियो है वीडियो को आप ध्यान से दिखेगा बनने के बार प्लाजो हमारा इस तरह का परफेक्ट बनेगा यहां पे हमारी प्लाजो की लंबाई 36 इंच है और जो हिप का साइज है वो भी 36 है यानि कि 18 हाफ में है 36 में 4 इंच हम लूजिंग का डालेंगे तो 40 इंच हो जाएगा 40 को फिर हमने इसको डिवाइड करना है फिर 4 से 4 हिसों में डिवाइड करेंगे तो 10 इंच आ जाएगा 10 इंच ही इसका क्रॉचेरिय हो जाएगा 10 इंच ही इसका आसन हो जाएगा इस नाप में यह जो measurement है वो बिल्कुल sufficient रहेंगी बिल्कुल perfect रहेंगी यहाँ पे जो थाई का नाप है 23 है तो 23 में हमने 2 inch plus करना है 23 में हम 2 inch plus करेंगे तो यह 25 आ जाएगा 25 को हमने 2 से ही divide करना है sorry यह 4 नहीं है यहाँ पे 2 से divide करना है तो हम 2 से divide करेंगे यह हमारा हो जाएगा 12 तो इसको हमने 25 है इसको हमने 2 से divide कर देना है तो 12 आ जाएगा यह one side थाई का नाप है हमारा 12 तो crouch area में जब हम लगाएंगे इस तरह आपको मैं थोड़ असर एक draft बनागे दिखाती हूँ इस तरह pattern बनेगा यह हमारा गेरा होगा यह हमारा crouch area होगा और नीचे का जो thाई का हिस्सा है वो ہमारा crouch area के बिल्कुल सामने होगा तो यहाँ पे इस तरह का draft बनना है तो चले इसको बनाते हैं यहाँ पे हमने कपड़ा ले लिया है पड़ा हमारा 2 मेंटर है इसको हमने double में fold किया है सबसे पहले इसकी लंबाई लगानी है जितनी आपकी plaza की लंबाई है उस से एक इंच कम लगाएंगे यहाँ पर 36 इंच लंबाई है तो यहाँ पर 35 इंच का निशान हम लंबाई में लगा लेते हैं जितना भी आपको plaza लं है अब बार हम उपर से कटिंग शुरू करेंगे तो उपर की है पहले हमने नाप लगा ना है यहां पर आधा इंच हमें छोड़ दे कपड़ा यह हम्हेरा कुली वाली साइड कपड़ा है कंदी वाली साइडी सं इसको लगा रहे तो 10 इंच हमने इसका घेरा लगा लिया है, 10 इंच इसका हम crotch area लगाएंगे, इस तरह हमने 10 इंच इधर से भी नाप लेना है, 30 इंच साइड में छोड़ते हुए, 10 इंच का हम इस तरह निशान लगाएंगे, तो ये हमारा crotch area लग जाएगा, तक्रीबन अब हम इसको इस तरह गुलाई देते हुए ये क्रोचेरिया निकाल लेते हैं पैंट प्लाजो कट करने का एक फोबिया ही होता है लेकिन अगर आप इसको ध्यान से समझेंगे तो आप बहुत ही अच्छी तरह कटिंग कर सकते हैं यहां पे हम साइड की तरफ दो से 2.5 इंच छोड़ देंगे अगर आप 2.5 इंच छोड़ के इसको लगाएंगे तो बहुत ही अच्छी फिटिंग आएगी यहां पे आपने अपने पॉंचा लगा लेना है जितना भी पॉंचा रेडी रखना है उतना लगा लीजिए इसमें कुछ भी एक्सर नहीं लगेगा अगर आपका 6 इंच पॉंचा है 6 इंच लगाईए 7 इंच पॉंचा है तो 7 इंच लगाईए तो दोनों साइट के निशान हमारे लग गए हैं अब हमने इसने शेप पट्टी लेनी है शेप पट्टी को इस तरह रखेंगे हलका सा कवर्ब वाली साइड उपर की तरफ करते ह और इस पर एक निशान बना देंगे तो यह हमारा कटिंग का निशान होगा यह हमारा फ्रंट वाला पीस कट रहा है और जो बैक वाला पीस है उसमें हमारे चेंजिस होंगे थोड़े तो वह आप ध्यान से देखिएगा कई लोग क्या करते हैं कि एक पल्ले की कटिंग करनी है जिस जिस पे हमने यहां पे निशान लगाए हैं यहां पे बढ़ा के कुछ भी कट नहीं करना है जो भी हमारा कपड़ा बढ़ेगा जो भी मेजरमेंट हमारा ज्यादा होगा वह हम बढ़े वाले पल्ले में यानि की पीछे वाले पल्ले में करेंगे यहां पे इसको cutting कर लेते हैं इसको हम इस तरह set कर लेंगे पहले और side की तरफ हमने बढ़ा के कपड़े को रखा हुआ है तो side में इस तकरीबर एक से है强 हें हमारा क्रॉचे Aww लगा लेंग damn якस मारा कर लिया है और इस क्रेली करदें रहें कि आदें लिगंगी सेड़ लिया है झाइ थे नहीं कि और आपई प्रशप हो जाएका bubble जितना गैप उपर से है दो इंच का वही हलके हलके मिलाते हुए नीचे तरक मिला लेना है आपने इसको अब उपर की तरफ क्या सेटिंग करनी है वो देखिए पहले उपर की तरफ जो बैक वाले पले का क्रोच एरिया है वो दो इंच बढ़ किया आएगा अब यह शीज का द्याँ रखिए बैक वाले पले का क्रोच एरिया दो इंच बढ़ा करना है और फ्रंट वाले पीज का 1 इंच क्रोच एरिया कम करना है इसी से आपका प्लाजो अच्छा बनेगा और आपका प्लाजो का जो पॉंचा है वो खीचेगा नहीं और जो क्रोच एरिया है उसमें भी बिल्कुल खीचाव नहीं आएगा पेंट प्लाजों का तो यही कटिंग है अभी बाकि लूस की कटिंग का हम बाद में आपको बताएंगे अब जैसे जैसे हमने मार्किंग की है सेम उसी के उपर कटिंग कर देते हैं तो सिलाई करने का जो वीडियो है वो आपको लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे आप हमारे चैनल पे जाके देख सकते हैं सिलाई करने का हमने स्टेप बाइ स्टेप बताया है हर चीज बताई है उसमें बेल्ट कैसे लगाते हैं इलास्टिक कैसे लगाते हैं और जो हमारी pocket है वो कैसे लगाते हैं सब चीजे हमने clear की हैं उनको आप देख लीजेगा तो लीजे क्रोच एरिये की cutting हमारी हो गई है यहाँ पे तीन शोड के हमारी प्लेट आएगी इसका निशान भी हमने लगा दिया है और side से अब हमने कर देनी है इसकी cutting और यह जो हमारा और चड़ाई भी हम थोड़ी सी बढ़ा देंगे तो लीजे यह cutting अब हमारी यहाँ पे हो गई है side से हमने कुछ भी बढ़ाया नहीं था लेकिन जो अंदर वाली side है उसमें हमने यह जो बढ़ा कर cutting करनी है तब ही हमारी plazo की fitting अच्छी आती है तो अब लीजे यह plazo की हमार च्रूर लगा लेना है जहां से यह folding है तो दोनों हिस्सों में निशान आ जाएंगे यहाँ पे यह मेरे पास कपड़ा है यह double में है आप देख लीजे यह कपड़ा double में है और यहाँ पे अब हमने इसकी लंबाई ले लेनी है तकरीवन 13 इंच और जो इसकी चुड़ाई है ले लेनी है 7 इंच लंबाई 13 इंच और चुड़ाई 7 इंच ले लेनी है और एक साइट से इस तरह गुलाई इसको दे देंगे तो यह pocket हमारे इस तरह कड़ जाएगी और यह हमारा दोनों साइट से open है तो बड़े वाली साइट से हमने इसको इस तरह सिलाई लगा देनी है और यह हमारी pocket बाद में लगेगी आप उस cut stitching वाले वीडियो में देख लीजिएगा जाकर आपको pocket लगाने का तरीका बहुत ही अच्छा सा मैंने बताया हुआ है तो लीजे यह plazo हमारा कट गया है अब हम इसकी stitching करने के बाद एक look आपको दिखाते हैं तो लीजे plazo हमारा बनकर तैयार हो गया है यह हमारा pen plazo है नीचे का हिस्सा आप देखिए कितना finishing से आया है और उपर के हिस्से में हमने एक side पे elastic लगाई है और एक side पे हमने bench लगाई है और यहां पे pocket भी लगा कर ready की है इसकी सबसे असान stitching हमारे channel पे हैं आप जाकर देख सकते हैं और बहुत की नई cutting stitching के साथ मिलते हैं तब तक के लिए good bye take care